बोले वल्लभाधीश की जय, गुसाई जी परम दयालु की जय, श्याम सुंदर श्री यमुने महारानी की जय, श्री गिरिराज धरण की जय, श्रीनाथ प्यारे की जय। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे। सब वैष्णवन को जय श्री कृष्ण। आप श्रवण कर रहे हैं दो सौ बावन Vaishnav Varta. आज एक सौ सत्तानवे दिवस, भाग एक सौ सत्तानवे। अब श्री गुसाई जी के सेवक एक विरक्त ब्राह्मण गोवर्धन को सो वह श्री गिरिराज की परिक्रमा करत दो वैष्णव को अपने घर लेवाए ले आयो, तिनकी वार्ता को भाव कहते हैं। सो प्रारंभ करें। जय श्री कृष्ण। भाव प्रकाश, ये सात्विक भक्त हैं, लीला में इनको नाम माया है। ये रंगाते प्रकटी हैं, ताते उनके भाव रूप हैं। ये गोवर्धन में एक सनाढ्य ब्राह्मण के प्रकट सो बालपने सो ही वैराग्य दशा में रहे। माँ बाप जाने जो ये पूर्व जन्म को वैरागी है, ताते इन पर स्नेह करे नहीं। पाछे ये बरस सत्रह को भयो, तब इनके माँ बाप मरे, तब ये गोपालपुर में आए, श्री गुसाई जी को सेवक भयो, पाछे वहीं रहो। वार्ता प्रसंग एक। सो यह विरक्त नित्य एक परिक्रमा श्री गिरिराज की करतो, पाछे चुटकी मांग के निर्वाह करतो। और एक वैष्णव गृहस्थ तो सो श्री गोकुल आयो, सो वाके मन में रोजगार करवे की हती। सो यह रोजगार श्री आचार्य जी महाप्रभु जी के घर को तो करतो नहीं। तब वह श्री गिरिराज गयो जो यहाँ रोजगार करो। सो वहाँ ही श्रीनाथ जी को तथा श्री वल्लभ कुल के घर को रोजगार हतो, और तो कछु रोजगार हतो नहीं। तब सब छाड़ के भगवत भजन करवे को बैठो। भाव प्रकाश, यहाँ में ये जताए जो देव अंश गुरु अंश निषिद्ध है, सो वैष्णव को सर्वथा न लेनो। सो रात्रि दिन एक आसन बैठो रहतो, सो वह विरक्त वैष्णव परिक्रमा को आवे, सो नित्य देखे। सो देखत देखत दिन पांच भये, तब वह विरक्त वैष्णव के मन में आई जो ये महाप्रसाद कहाँ लेतो है वो। सो ऐसे जान के वासो कही जो चलो वहीं भगवत भजन करियो और वहीं महाप्रसाद लीजियो। सो ऐसे कह के अपनी कोठरी में ले गए। सो चुटकी लावे, सो रसोई करे, भोग धरे, महाप्रसाद की पातर व वैष्णव को धरे, आप ले। तब ऐसे करते कितने के दिन भये, तब एक तीसरो वैष्णव वहाँ आए के भगवत भजन करवे को बैठो। तब वह विरक्त वैष्णव ने कही जो तुम्हारी रहा यहाँ रहवे की इच्छा है कहा। तो वाह ने कही जो है तो सही। तो वाहू को पातर धरे। अब ये वैष्णव तो बैठे भगवत भजन करें, महाप्रसाद लें, और वह विरक्त वैष्णव चुटकी मांगे, रसोई करे। सुबह को बड़ो परिश्रम होए। सुबह को श्रम देख के श्री ठाकुर जी ने कही जो तू रसोई करके कर, मैं प्रचारगी करूँगा। तब यह बात उन दो वैष्णवन ने सुनी। तब कही जो यह दूसरो कौन है? तब देखे तो श्री ठाकुर जी हैं। तब उन दोनों ने विनती की जो महाराज हमको आज्ञा करो तो हम तीनों मिलके करें। तब श्री ठाकुर जी ने कही जो तू रसोई कर, यह दूसरो प्रचार ही करेगा और यह विरक्त चुटकी ले आवेगो, ऐसे तीनों मिलके करो। तब ऐसे ही करने लागे। भाव प्रकाश। यह वार्ता को अभिप्राय यह है जो को वैष्णव भूखो हो वाके खावे पीवे को कछु साधन ना हो तो वाको घर ले आए प्रीतिपूर्वक प्रसाद ले आवनो, यह वैष्णव मात्र को धर्म है। और प्रसाद लेवे वाले को वह वैष्णव के घर की कछु टहल करके प्रसाद लेनो यह कहे काहे थे जो प्रभु बड़े कोमल स्वभाव के हैं, ताते सेवा करत श्रम होए तो आप व्याकुल होते हैं। जो कछु टहल करके प्रसाद ले तो वह वैष्णव को श्रम ना होए और प्रभु की भक्तवत्सलता हु जताए। जो कैसे सो को वैष्णव की निष्काम भाव ते टहल करते हैं ताकि प्रभु आधीन हुए रहते हैं। जो आप हु प्रचारगी करण की कहे याते वैष्णव की सेवा सर्वोपरि है। सो वे तीनों श्री गुसाई जी के ऐसे परम कृपा पात्र भगवदीय हते ताते इनकी वार्ता कहाँ ताई कही है। वार्ता प्रसंग एक सौ चौरासी यहाँ विश्राम हुए है। अब श्री गुसाई जी को सेवक एक राजा पूर्व को सो वह गृहस्थ तथा विरक्त को धर्म पूछ तो तिनकी वार्ता को भाव कहते हैं। ये राजस भक्त हैं, लीला में इनको नाम संशय शीला है। ये रंगाते प्रगटी हैं ताते उनके भाव रूप हैं। सो ये पूरब में एक राजा के जन्मों पाछे बरस बाईस को भयो तो वाको पिता मरो तब यह राजा भयो। सो कहते एक दिन पाछे श्री जगन्नाथ राय जी के दर्शन को पुरुषोत्तमपुरी आयो। सो उन दिनन श्री गोसाई जी आप पुरुषोत्तमपुरी में विराजत थे। सो यह राजा को दर्शन भये, सो महा अलौकिक दर्शन भये। तब राजा दंडौत कियो, पाछे विनती करी जो महाराज कृपा करके सेवक कीजिए। तब श्री गोसाई जी आप इनको शरण लिए। पाछे राजा के कुटुंब के और हु सेवक भये। ता पाछे राजा ने विनती करी जो महाराज अब कहा कर्तव्य है। तब आप आज्ञा किए जो राजा भगवत सेवा करो। पाछे आप कृपा करके राजा के माथे श्री ठाकुर जी पधराए दिए और आज्ञा किए जो इनकी सेवा प्रीत सो करियो और आए गए वैष्णव को संग करियो। पाछे वह राजा श्री ठाकुर जी को पधराए अपने देश आयो। वार्ता प्रसंग एक। सो वह राजा श्री ठाकुर जी की सेवा भली भांति सो करतो। सो जो कोई वैष्णव आवतो ताको बहुत प्रीति स्नेह सो महाप्रसाद लेवावतो। पाछे आछे बिछोना बिछाए के बैठावतो, आछो समाधान करतो। महीना पंद्रह दिन राखतो। पाछे जब विदा हुए वैष्णव जाते तो राजा पूछतो जो कहो वैष्णव जी विरक्त को धर्म।
आछो है कि गृहस्थ को धर्म आछो है। सो राजा को तो यह बात को संदेह ही रहो, पर एक निर्णय न भयो। पूछे तो बहुत वैष्णवन सो और उत्तर बहु बहुत दे, पर एक निर्णय न भयो। तब कोई समय अद्भुत दास जी ब्रज में डोलियो फिरियो करते, सो राजा के यहाँ आए निकसे। तो राजा ने अद्भुत दास जी को बहुत समाधान किया और महाप्रसाद लिवाया। तो अद्भुत दास जी तो जाए लगे। तब राजा ने यह विनती करी जो महाराज मेरे यहाँ कछु दिन विराजो। तब अद्भुत दास जी ने कही जो हम तो एक रात्रि काऊ के घर रहत नहीं। तब राजा ने यह विनती करी जो महाराज कृपा करके एक बात मैं आपसे पूछता हूँ, सो को प्रति उत्तर मुको आप दे के आप पधारो। तो अद्भुत दास ने कहो जो कहो राजा तुम कहाँ पूछो। तो तब राजा ने यह कही जो महाराज मैं बहुत वैष्णवन से पूछो जो विरक्त को धर्म आछो है कि गृहस्थ को धर्म आछो है, सो कहो। सो बहुतन ने पूछो और उत्तर हु दिए, पर एक निर्णय ना भयो, मेरो संदेह ना गयो। सो आप कृपा करके मेरो संदेह मिटाओ। तो अद्भुत दास जी ने कही जो राजा कहे दिखाऊं कि कर दिखाऊं। तब राजा ने विनती करी जो महाराज कर दिखाओ। तब अद्भुत दास जी ने राजा से कही जो हम कहें तैसे करो, तो कर दिखाओ, कर दिखावें। तब राजा ने विनती करी जो महाराज आप कहोगे सो मैं करूंगा। तो अद्भुत दास ने कही जो एक तेरी घुड़सा घुड़सार में आछो घोड़ा हो सो ल्याए के असवार हो, पाछे अकेले ही घोड़ा दौड़ाओ। सो दौड़ावत दौड़ावत कोई गांव आवे त गांव में चले जाइयो। तब राजा ने ऐसे ही किया। तब सांझ को एक रूख आयो ताकि नीचे घोड़ा ठाड़ो रहो। तब राजा तहाँ रूख नीचे घोड़ा बांध के बैठो। सो वह रूख में एक भीलो हतो। सो वह भीला में होला होली उनके बेटा बेटी है। सो वन में गए। सो वन में सो चार फल ले आए। सो उन चारों ने एक एक फल बांट लियो। पाचे राजा रूख नीचे बैठे हो तो तब होला ने होले ने कही जो आज अपने मेहमान आए हैं सो मैं तो या को फल देत हूँ। सो वाह होले ने तो फल दियो। तो होली ने कही जो मैं हूँ वाह को फल देता हूँ। सो वाह होली ने हूँ फल दियो। पाछे होली के बेटा बेटी हूँ फल दिए। सो उन चारों जन ने चार फल दिए। तब राजा लेके बहुत प्रसन्न हुए। तो रात्रि को वहाँ ही रहे। फिर वहां से सवारे असवार होए के घोड़ा दौड़ायो। सो दौड़ावत दौड़ावत एक गांव आयो। सो ता गांव में ये राजा चले गयो। सो ता गांव में सब राजा भेले भये हते। सो ता गांव में ये राजा जाए बैठो। सो वह गांव को राजा हतो। सो ताके एक बेटी हती। सो वह बेटी को विवाह हतो। तब तेल की कढ़ाई ताती करी हती, ता में मुंदरी डारी ही और कहो जो यह मुंदरी को को काढ़े ताको मैं बेटी दूँ। यह संकल्प राजा ने कियो तो सो राजा तो बहुत भेले भये, पर काहू की सामर्थ्य नहीं जो तेल की कढ़ाई में से मुंदरी काढ़े। तब अद्भुत दास जी आए निकसे। सो आए के तेल की कढ़ाई में बैठ गए। सो तुम्ही तुम भी भर भर के नहाए, नहाए के मुंदरी हाथ में लेके बाहर आए। तब वे सब राजा हाथ जोड़ के दंडवत किए जो महाराज तुम धन्य हो। पाछे वह राजा जिनकी बेटी को विवाह हतो सो हाथ जोड़ के विनती कीनी जो मेरी बेटी तुमको दीनी। तब अद्भुत दास ने कही जो हमको दीनी। तब राजा ने कही जो हाँ दीनी। तब अद्भुत दास ने वह राजा दिखाई दियो जो या को ब्याह दीजो। तो अद्भुत दास जी तो वही समय वन में चले गए और वह राजा ब्याह के अपने घर आए। तो आए के फिर श्री ठाकुर जी की सेवा करने लगे और वैष्णव आवे ताको महाप्रसाद लिवाए के पूछे जो कहो वैष्णव जी गृहस्थी को धर्म आछो है विरक्त को धर्म आछो। सो को कछु कहे को कछु कहे सो संदेह निवृत्त ना हो। तब एक समय अद्भुत दास जी फिर आए निकसे। तब राजा ने अद्भुत दास को महाप्रसाद लिवायो आछो समाधान करके फिर विनती करी जो महाराज गृहस्थ को धर्म आछो है कि विरक्त को धर्म आछो है। तब अद्भुत दास ने कही जो राजा एक वैष्णव आयो तो सो तू भूल गयो। तब राजा ने कही जो मैं तो भूल गयो। तो अद्भुत दास ने बताया जो तू घोड़ा दौड़ाए के गयो हो तो सो तहाँ रूख के नीचे बैठे हो तो सो वह वृक्ष में चार पक्षी रहता थे सो तिनके पास चार फल थे सो वे चारों फल तुमको दिए और वे चारों भूखे रहे। सो राजा यह गृहस्थी को धर्म है। फिर तू घोड़ा दौड़ाए के वह गांव में गयो हो तो सो तहाँ सब राजा बैठे हते सो तहाँ तेल की कढ़ाई ताती करी हती सो काऊ की सामर्थ्य मुंदरी काढ़वे की ना थी। तब तहाँ एक विरक्त आए तेल की कढ़ाई में बैठ गए तो तुम भी भर भर के नहाए। पाछे मुंदरी हाथ में लेके बाहर आए तो वह राजा के आए के विनती करी जो मेरी बेटी तुमको दीनी। तो वह विरक्त वैष्णव ने तुमको बेटी ब्याह दीनी। सो राजा यह विरक्त को धर्म है। सो राजा अब तू समझो यह गृहस्थी तथा विरक्त के धर्म है तो को बताए दिए। तब राजा ने यह सुन के कही जो महाराज यह तो विरक्त को तथा गृहस्थ को धर्म दो बहुत कठिन है। तब अद्भुत दास ने कही जो राजा तेरे तो द्रव्यादिक बहुत है और बहुत आवत है, तामे तू वैष्णवन को समाधान करत है, ताते बेर बेर क्यों पूछत है, अब तू वैष्णवन को सो मत पूछियो। तब राजा ने कही जो अब ना पूछूंगा। तो अद्भुत दास जी ने तो ब्रज को चले गए और वह राजा फिर काऊ वैष्णव सो ना पूछतो और वह राजा श्री ठाकुर जी की सेवा भली भांति सो करने लाग्यो। यह वार्ता में यह जताया जो परोपकार बड़ो पदार्थ है, वाक्य समान और धर्म नहीं, और जो कछु करनो सो संशय रहित होए करनो याहू कहे। सो वह राजा श्री गुसाई जी को ऐसो परम कृपा पात्र भगवदीय हतो ताते इनकी वार्ता को पार नहीं सो कहाँ ताई कहिए। यहाँ वार्ता प्रसंग एक सौ पिचासी विश्राम होए और आज की वार्ता को यहीं विश्राम करें। सो सब वैष्णवन को जय श्री कृष्ण, जय श्री राधे श्याम।